अर्ज किया है, जब ज़िंदगी आपको नींबू थमाए तो जल्दी से शरबत बना लो और पी लो। नमस्कार दोस्तों, Readers Books Hub में आपका फिर से स्वागत है। और आज हम चर्चा कर रहे हैं रॉबर्ट टी कियोसाकी की book rich dad poor dad की। अवसर पहचानना किसी भी इन्वेस्टर की सबसे बड़ी क्वालिटी होती है। फाइनेंशियल बुद्धि का मतलब है ज़्यादा विकल्प होना। अगर अवसर आपके सामने आ ही नहीं रहे हैं तो फिर आप अपनी गरीबी को सुधारने के लिए और क्या कर सकते हैं। अगर कोई अवसर आपकी झोली में आकर गिर जाए पर आपके पास पैसा ही नहीं है और आप उनमें इन्वेस्ट ही नहीं कर सकते हैं, ऊपर से बैंक वाले आपको उधार नहीं दे रहे हैं, आप पैसे की कहीं से इंतजाम नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर उस मौके का आप फ़ायदा कैसे उठा सकते हैं। मान लीजिए अगर आपका अनुमान जो है वो गलत हो जाए, अगर आप जिसकी उम्मीद करते हैं तो फिर आप क्या करेंगे? कैसे एक छोटी सी चीज़ को लाखों में बेचेंगे? अगर ये करना आपको आता है तो इसे ही कहते हैं फाइनेंशियल बुद्धि, यानी फाइनेंशियली इंटेलिजेंस। ज़्यादा मतलब नहीं है इस बात से। एग्जाम्पल लेते हैं कि एक नींबू है और उसको लाखों में बेचना है, तो लाखों में बदलने के लिए कितने अलग-अलग तरह से आप उसे यूज कर सकते हैं। इसका मतलब है कि आप अपने पैसे की समस्याओं को सुलझाने में कितने क्रिएटिव हैं। ज़्यादातर लोग केवल एक समाधान जानते हैं, नींबू निचोड़ो और शरबत बना के पी लो, यानी कि कड़ी मेहनत करो, बचत करो और उधार लो। तो आपको अपनी फाइनेंशियल बुद्धि क्यों बढ़ानी चाहिए? रॉबर्ट टी कियोसाकी कहते हैं कि आप उस तरह के इंसान होना चाहते हैं जो अपनी किस्मत खुद लिखता हो। आज जो हो रहा है उसे होने देते हैं और उसे बेहतर में बदलने की ताकत रखते हैं। ऐसे कम लोग इस बात को समझ पाते हैं कि किस्मत भी हम ही लिखते हैं। जिस तरह कि पैसा बनाया जाता है, अगर आप ज़्यादा किस्मत वाले होना चाहते हैं, ज़्यादा पैसा बनाना चाहते हैं, तो बहुत कड़ी मेहनत करने के अलावा भी अपनी फाइनेंशियल बुद्धि को तैयार करना होगा, सीखना होगा। अगर आप इस तरह के आदमी हैं जो सही चीज़ होने का इंतज़ार करता है, तो शायद आपको बहुत लंबे समय तक इंतज़ार करना पड़ सकता है। ये तो बस उसी तरह की बात हो गई कि आप गैरेज से गाड़ी निकालने से पहले ये डिसाइड करना चाहते हैं कि भाई अगले पाँच मील तक स्ट्रीट लाइट ठीक रहेगी, बर्फ नहीं गिरेगी, एक्सीडेंट नहीं होगा, वगैरह वगैरह। ये चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं है, आपके कंट्रोल में है सिर्फ गाड़ी चलाना। ठीक उसी तरह से आपके कंट्रोल में अपने प्लान्स बनाना है, अपनी समझ और सूझबूझ का इस्तेमाल करते हुए। तो इसी के साथ समरी यहीं समाप्त होती है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए धन्यवाद।